तो आ गए मेरे मजनू भाइयों। तो भाई मेरे आज की इस वीडियो में आप लोगों को कुछ बताने वाला हूँ, कुछ सिखाने वाला हूँ, कुछ जो है करके भी दिखाने वाला हूँ। दोस्तों मतलब कि क्या होता है, हमारे छोटे छोटे से निब्बा और निब्बी क्या कर लेते हैं कि शक कर लेते हैं, शक भैया यकीन में बदल जाता है। तो दोस्तों आप नहीं चाहते, दोस्तों आप नहीं चाहते कि इस धोखेबाज भरी ज़िंदगी में आपको कोई धोखा दे या फिर आपके साथ कोई और जो है चीट करे। तो दोस्तों इसके लिए आप कैसे, दोस्तों आप कैसे उनके सारे के सारे टेक्स्ट मैसेज जो है आप अपने फ़ोन पर देख सकते हो hundred and one percent real trick के साथ। क्या कहा दोस्तों मैंने, आप अपने पार्टनर के, अपने जीएफ, अपनी वाइफ, किसी के भी जो है टेक्स्ट मैसेज, वो किस किस को टेक्स्ट मैसेज कर रहे हैं, उनके पास क्या क्या टेक्स्ट मैसेज आ रहे हैं, वो सब कुछ जो है आप अपने फ़ोन पर देख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, hundred and one percent real trick के साथ। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कौन से कौन से स्टेप जो है आपको फॉलो करने पड़ेंगे, ये सारी की सारी जानकारी जो है आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर करके बताने वाला। पहले जो है मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आपने जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया
नहीं।
दोस्तों फटाफट से जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चलता हूँ मोबाइल के स्क्रीन पर और सब कुछ जो है क्लियर करके बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आपको अपने वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लेना है। भैया वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है आपको एक Google messages ऐप। बराबर दोस्तों, इसका नाम है Google message. इस एप्लीकेशन को आपको प्ले स्टोर पर सर्च करके इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। बराबर दोस्तों, आपने इसे डाउनलोड कर लिया तो हम जो है इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन कर लेने के बाद ये कुछ परमिशंस मांगता है, तो आपके जो परमिशंस है इसके ये आपको ओके कर देना है, ये मैं ओके कर देता हूँ। अब दोस्तों आपकी जो चैटिंग से जो परमिशन से अलाउ कर देने के बाद ये आपकी जो फ़ोन की जो मैसेज डिफ़िकल्ट मैसेज मैसेज का ऐप है वो इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब कि आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन होता है मैसेजिंग का, ये इसमें सब कुछ आ जाएगा। बराबर दोस्तों, ऑटोमेटिकली आपको अलाउ कर देने के बाद। उसके बाद दोस्तों ये जो थ्री डॉट है ऊपर कॉर्नर पर, बराबर ध्यान से देखिए दोस्तों, वह थ्री डॉट पर जो है क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं, mark as read, message for web, close themes, आपको अलग-अलग जो है यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर आप थीम चेंज कर सकते हो, जो एप्लीकेशन बड़ा मज़ेदार फीचर आया इसमें क्लोज थीम्स का। तो दोस्तों हमको करना है हमारे काम की बात, तो हम यहाँ सर्च करेंगे, ये आप देख सकते हो message For Web का ऑप्शन। तो message For Web को आप पर आपको जो है क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर क्यू आर कोड स्कैनर का जो है ऑप्शन आ जाता है। बराबर दोस्तों, क्यू आर कोड स्कैनर, बराबर। तो हमको क्या करना है दोस्तों, क्यू आर कोड पर क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों ये आपने क्यू आर कोड ओपन हो गया। अब दोस्तों हमें स्कैन क्या की चीज़ करना है, ये जो एप्लीकेशन है आप अपने पार्टनर के फ़ोन में भी इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर अपने G F B F Y friend किसके भी जो फ़ोन में है इंस्टॉल कर सकते हो और इसे हाइड कर सकते हो। दोस्तों हाइड का ऑप्शन आप लोगों को फ़ोन्स में जो है स्मार्टफोन में एंड्रॉयड में अवेलेबल मिल जाता है। किसी भी ऐप को जो है आप ज़्यादातर ऐप्स को हाइड कर सकते हो। इतना हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जो है अपना क्रोम ब्राउज़र ऐप ओपन कर लेना है।
दोस्तों क्रोम ब्राउज़र ऐप आपको अपने फ़ोन में ओपन करना है, बराबर दोस्तों। ये मैं क्रोम ब्राउज़र ऐप ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपके सामने जो सर्च बार आ जाती है, बराबर ना, अपने फ़ोन में आपको Chrome Chrome browser app open कर लेना, सर्च बार पर टाइप कर देना है M E double S message for web. देखिए दोस्तों ये आज आ गया है message For Web. तो, तो दोस्तों message For Web सर्च कर देने के बाद आपके सामने जो फर्स्ट वाली लिंक आ जाती है message For Web, तो आपको जो है वहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों देखिए हम इसे थोड़ा लोड होने देते हैं, जो हमारा कुछ क्यू आर कोड्स का स्कैनर आ गया। दोस्तों इसे क्या करना है आपको, सिंपल इसे जो क्यू आर कोड मैंने आप लोगों को दिखाया था, ये जो क्यू आर कोड है आपको अपने जी एफ के फ़ोन से या फिर अपने पार्टनर के फ़ोन से अपने फ़ोन में जो है क्रोम ब्राउज़र में इसे ओपन करके इसे स्कैन कर लेना है। दोस्तों आपने स्कैन कर लिया तो आपके जो जी एफ के फ़ोन में जितने भी ये जो कॉन्टैक्ट होंगे, जितने भी जो मैसेजेस के मैसेजेस है, किसके साथ मैसेज आते हैं, किसके मैसेज जाते हैं, कौन-कौन से मैसेज आते हैं, सब कुछ जो मैसेज है आप लोगों को इस क्रोम ब्राउज़र पर देखने को मिलेंगे दोस्तों hundred and one percent real के साथ। मान लीजिए दोस्तों अगर मेरे पास दो फ़ोन होते तो मैं आपको बिल्कुल डायरेक्टली जो है आपको स्कैन करके दिखाया होता, पर मेरे पास एक फ़ोन होने के कारण से मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर सब कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप जो है यहाँ पर इसे अपना मैसेजिंग ऐप के ज़रिए इंस्टॉल करके चैटिंग देख सकते हो, पढ़ सकते हो या फिर भेज भी सकते हो।
तो दोस्तों यही जानकारी थी मैंने आप लोगों को बता दिया है। आशा करता हूँ आप लोग मेरी छोटी जानकारी पसंद आई हो। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और दोस्तों सबसे ज़रूरी बात, आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अब मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।